हाई गाईस मैं हूँ रिच्चा एंड वेलकम बेक टू मैं चैनल हम जा रहे हैं नासिक और नासिक से जा रहे हैं तरमकेश्वर फाइनली हम पहुँच गए ये नेक्स्ट एकी क्लिप है अगैन मैंने मीशो से मंगाया हुआ ड्रेस पेना हुआ है जो कि बहुत ही जादा कमफर्टेबल है अब हम जा रहे हैं मंदिर तर्शन करने के लिए आप देख सकते हैं कि सामने ही मंदिर नजर आ रहा है और आप उप हम बहुत ही प्यारा हुआ था और ये मौनिंग का टाइम है और बादल के उपर पूरे कुगूरा दिख रहा है बहुत ही सुन्दा लग रहा था अब हम आ गए हैं मंदिर के अंदर जहां पे हम वेटिंग एरिया पे हैं अभी यहां भी बहुत ही जादा भीर थी यहां पे दो हॉल्स बने हुए हैं ये फर्स्ट वाल हॉल है जहां पे आप देख सकते हो कि कितने सारे लोग है इसके आगे एक और हॉल है जो कि सेम है वो भी पूरा फुल भरा हुआ था आप कभी भी थरमकेश पर जाते हैं और आपके पैस ज़्यादा टाइम नहीं होता तो यहां वी आईपी पास भी होता है जहां से आप सिधा मंदिर में भगवान के पास एंटर कर लेता हैं मंदिर के बाहर के सिवलिंग के पिक है ये हम जिस होटल पे रुके वे थे वो मंदिर के रास्ते पर ही है नीचे सारी शॉप्स लगी वही है होटल से रेस्टोरेंट है मिंस हम कुछ भी समान लेने के लिए हमें बहुत ही दूर जाने के जरुवत नहीं पड़ी थी सब कुछ नीचे ही मिल रहा था और जैसे ही रात हो रही थी वहाँ पे बारिश भी होने लग गई थी और इतनी प्यारी बारिश हो रही थी बहुत ही जादा हल्की हल्की सी नेक्स डे अब हम वापस जा रहे हैं नासिक नासिक जाने में भी हमें एक से देर घंटे लगने वाले थे नासिक हमें इसले जाना पड़ा था क्योंकि हमारी ट्रेन वापसी की नासिक से थी ये नासिक का मार्केट है सच बताओं तो सभी शहरों के मार्केट मुझे एक जैसे ही लगते हैं आप भी मुझे जरूर बताएगा कि आपको भी सभी मार्केट एक जैसे लगते हैं या नहीं प्रिष्ट καते हैं ये बताओं सेले टावन ₱ थाा है ये गावन Romans फाइनली हम जा रहे हैं अपने शेहर दुर्ग वापस और हमारा सफर बहुत ही अच्छा गया वापस जाने के टाइम पे ना पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है कि बस मैं बहुत जल्दी अब घर पहुंच जाओं ट्रेन में बैटना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं होता वापस आने के टाइम पे मेरे हजबन और मेरी हालत एकदम सेम तो सेम हो जाती है अगर आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज दू लाइक का में शेयर टो माइ यूटूब चैनल विच इस रिचेश महरा और यह हमारी सीडी में हमने पे क्लिक करवाई थी जो की मैंने लास्ट में डाल दी है और थैंक यू फॉर वाचिंग